हेलो जी, आज की रीडिंग में हम देखेंगे FORTUNE READING। आपके लिए क्या प्रेडिक्शन है, क्या FORTUNE, क्या आपकी DESTINY, आपकी किस्मत में लिखा है। Let's see what is written in your destiny, क्या है जो आप बहुत जल्द EXPERIENCE करेंगे अपनी लाइफ में। This is for all the zodiac signs. जो चीज़ आपके साथ रेजोनेट्स करेगी, जिस चीज़ को आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, वो मैसेज आपके लिए होगा, otherwise it's not for you. तो देखते हैं what in your destiny, what's next. Fortune reading, fortune teller, your fortune, your destiny. Next secret admirer. आप में से कुछ लोग आपका सीक्रेट एडमायरर है जो बहुत जल्द रिवील होगा आपकी लाइफ में, ठीक है, या आपको अगर ऑलरेडी पता है तो वो इंसान आपकी तरफ मूव करेगा। It will take some time. जिस चीज़ का आपको इंतज़ार है वो डेफिनेटली आहिस्ता आहिस्ता स्टेप बाय स्टेप आपकी लाइफ में आएगी। रीचिंग अ कंप्रोमाइज़, तो आपको हो सकता है इस वक्त कोई ऐसी सिचुएशन है जिसमें आप स्टक हैं, उसमें कंप्रोमाइज़ की ज़रूरत है, आओ या आप किसी सिचुएशन में कंप्रोमाइज़ करेंगे। ट्रस्ट योर इंट्यूशन, जिस चीज़ का भी आपने फैसला लेना है, डिसीजन लेना है, ट्रस्ट योर इंट्यूशन कि नेक्स्ट क्या करना है, किसको चूज़ करना है या क्या सिलेक्ट करना है, क्या आपके लिए बेस्ट है क्या नहीं। तो obviously trust your own intuitions. Patience is required. अगर आप जल्दी करेंगे तो आपके मसले सॉल्व होने के बजाय बिगड़ सकते हैं। सो पेशेंस इज रिक्वायर्ड। जिस चीज़ का आपको इंतज़ार है वो चीज़ आपको मिलेगी या वो इंसान आपकी लाइफ में आएगा, लेकिन यहाँ पे पेशेंस की ज़रूरत है। Yes, in the near future जो चीज़ भी आपको चाहिए in the near future, next maybe three to six months आपके लिए इंपॉर्टेंट है। गिल्ट एंड रिग्रेट आपको हो सकता है किसी चीज़ को लेके, या जिस इंसान ने आपको हर्ट किया है उस इंसान को के बारे में मैं आपको बता दूं, वो इंसान गिल्टी या रिग्रेटफुल हो सकता है या आपकी लाइफ में वापस भी आ सकता है। फियर्स ब्लॉकिंग कनेक्शन, तो हो सकता है आप दोनों के दरमियान में फियर्स, एंग्जाइटी, टेंशन हो सकती है, या कोई ऐसी चीज़ है जो आप करना चाहते हो लेकिन आपके फियर्स, ठीक है, आपका, आप खुद को ट्रस्ट नहीं है या आपके यू नो आपका कॉन्फिडेंट लेवल आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहा है। डिसऑनेस्ट कांट बी ट्रस्टेड, तो हो सकता है जिसने आपको चीट किया है, आपको धोखा दिया है, झूठ बोला है, जो कुछ भी किया आपके साथ, वो इंसान वापस आ सकता है। तो आप में से कुछ लोग डेफिनेटली आप डिसऑनेस्ट को ट्रस्ट नहीं कर सकते जिसने, लेकिन ये इंसान गिल्टी हो सकता है। कोई है जो आपके साथ ऑब्सेस्ड है, इस इंसान का भी आपको पता चलेगा। We are starting from the secret admirer, यहाँ से लेके और एंड पे ऑब्सेस्ड विद यू। तो ये सीक्रेट एडमायरर है कोई आपकी लाइफ में जो रिवील होगा बहुत जल्द आपको, आ, और ये इंसान आपके साथ ऑब्सेस्ड है, ठीक है। और आप में से कुछ लोग एक्सपेक्ट टू ट्रैवल, तो हो सकता है next three to six months के अंदर आपको कहीं ट्रैवल भी करना पड़े। So that's your reading, that's the fortune reading and destiny. I will see you later, bye.